जस्टिन टूडो ने कल जड़ी अपने पार्लीमेंट दे विच स्टेटमेंट देती है वो स्टेटमेंट ने पारतनों एकवर हिला देता है क्लियर कट जस्टिन टूडो ने जड़ी शक्त दी उंगल है वो इंडियन थर्ड अजंसी वल कर देती है पाई हरदीब सिंग निज्जर दा कतल दे पिछे इंडियन अजंसी दी इन्वाल्मेंट है एक गल दा संकेत काल जस्टिन टूडो ने दे देता है और एक गल उन्हाने कोई पुलिटिकल स्टेटमेंट नहीं देती है उन्हाने अपने पारिमेंटरियन्स नोइ अड्रेस करते हैं और स्टेटमेंट दें तो पहला उन्हाने क्लियर किता है कि जो गल मैं कह रहे हैं कनेड़ा दी इन्वेस्टिगेटिंग अजंसीज दी रिपोर्ट दे बहाफ दे कह रहे हैं और फिर उस व्यक्ति दी फराग दिली देखो उस दी स्टेट्समेंशिप देखो कि उन्ने जी ट्वंटी दे मौके पारत आके पारत दे प्रदानमंत्री निरंदर मुद्दी नू एगल आमने सामने बैके अक्च अक पाके कही हैं के तो अडियां अजन्सीज साधे मुल्क दे विच इंटर्फियर कर रही हैं तो अडियां अजन्सीज दा पाई निजजर दे कतल दे पिछे रोल आपू मिखाए फिर उन्हें एगल यूएस प्रेजिडंट नू कही है जी टॉंटी दे मौके फिर यूके दे प्राइम निस्टर नू कही है तिन मोस्ट पावरफुल कंट्रीज दे हेड़ नू कैन तो बाद वापस गए उन्हाने अपने साथियां नू मंत्रियां नू ते अपनी अवाम नू गल कही है ए ओगल है जेड़ी सिक कौम पंजाब विच ते वदेशा विच उस दिन तो कह रही है जजदिन दा पाई परमजी सिंग पाँजवाड नू छे मई नू लहौर दे विच गोलियां मारके उस दा कतल कीता गया सी इमिजेटली डेड़ महिने बाद 18 जून नू पाई निजजर नू गोलियां मारियां गए है असी ओदों मी क्या सी कि दोना दी शहादत रंग ले आएगी दोना दी शहादत दे पिच्छे दोना दे कतला दे पिच्छे हाथ पावे अलग लगने पर सोच दे दिमाग एक की है और ए ओ लोग ने गेड़े दिल्ली दे विच बैठे सरकारा नू रिमोट कंट्रोल रही चलों देने अधे विच पुलिटिकल लेडर्शिप दा किनी को पूमका है उनननू लूप दे विच रख्या गया है नहीं रख्या गया है एता हुन देश दी चड़ी पारदी पुलिटिकल लेडर्शिप है ओई दसेगी प्राइमिनिस्टर नू जवाब देना चाहिए है एक कोई तरक कोई जवाब नहीं है कि आसी कनेड़ा दे ऐलिगेशन्स नू रद कर देए केड़ा मुल्क मननेगा केड़ा मुल्क कहेगा हाँ जी असी मारे ने असी एक्स्ट्रा डुडीशल ओपरेशन्स कर दे हैं कि दुनिया दे वड़े सारे मुल्क कर देने एक्स्ट्रा जुडीशल ओप्रेशन दुज्जे मुल्कां देवेच अपने वरोधिया नू मार देने पार्थ भी मारता है परे बचया सी इने नकाब पाया सी टूडों ने काले ना दा नकाब लाया नशर कीता है नू दुनिया दे विचे नंगा कर देता है कि एकम और देखो उन्हें कला अपने कारवाय के नहीं किता है इते दसके गया इपहुत बड़ी ओदी दिलेरी भी है बगानी थाहां ते आके उस दे उस देज दे मुखी नू अम सामने बैके एगल कहनी कि तो अडिये जन्सिस दा रोल है इत बहुत बड़ी गाला है असी लोग ते कही रहे सी असी दे प्रोटेस्ट भी किता सी रहो दे आफिस दे बार रहे थे छे जड़ा कतल होया सी मेरे खाल इट वस फस्ट जलाई एक जलाई नो सी प्रोटेस्ट किता सी स्टेट्मेंट सब ने देती हैं साथ से मन जिसी मान भी देते पार्लिमंट दे विच बोलेने असी मंग भी का रहे हैं असी जस्टिस टूडो नो बाई जून नो चार दिन कतल तो बाद जस्टिन टूडो नो चट्छी भी लिकी सी कि सानू फेर प्रोब चाहिदा है असी कातल सलाखां दे पिछे चौन ने या असी चौन ने चातल फड़े जान उननो कनेडियन लॉज दे तहत सजामा हों और देखो उस मुल्क दे उस प्रदान मंतरी दी कि उन्हें अठ दिन बाद सानू जौब भी पिच जासी उन्हें कैसी प्रोब जारी है असी तो अड़ी चट्छी जस्टिस डिपार्टमन नो फौवर्ड कर देती है असी पूरी सिंसेरिटी देनाल कोशिश करांगे कि कातल फड़े जान असी उन्हांनों परमिट नी करांगे कल होना दिया है जड़ियां कल जस्टिस टूड़ो थे उधे फॉर्ण मिनिस्टर दी जड़ियां स्टेटमेंट्स ने रिमाकबल ने उना ने कहा कि असी बरदाश नहीं करांगे कि कनेडियन नाक रिक्ता कोई बारों आके इते कतल करें इसा डिसोवरैनिटी दी वाइलेशन है तो बहुत बट जड़ा है और कल्ला ज़ाम नहीं लगा सौरी मैं भी जड़ाम बढ़ बढ़त रहे हैं कल्ला ज़ाम नहीं लगा हुन्हें एक्शन भी किता उन्हें एक्शन वी किता उन्हें जड़ाri एगेंट cav पारत ने रेक्ट कर देता अगो तो इना ने इना दा आते है एक नॉर्मल नॉम है जो इना ने कीता है एक्शन उदा है उन्हें इंडिया तो कॉपरेशन भी मंग गया है अगर इंडिया कॉपरेट करन ली त्यार है अगर इंडिया केंदा साड़ा कोई रोल नहीं है साड़ा कोई उधे पॉमका नहीं है ते फिर कॉपरेट करन अपने ओफिसर नो कहन कि उधे इन्वेस्टिकेशन नो जॉइन करें क्योंकि उधे कोई डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी है कूट नितिक कवज है उधे कोई कूट नितिक सुरक्ख्या है गी है उनको उधे गृफ्तार नहीं कर सकता तो वापस आ रहे है अगर उधे पारत चांदा है कि अपने दामन तो इलजाम लोना ते फिर अपने आफिसर नो कहे उधे स्टे करे ते कनेड़ा दी इन्वेस्टिकेंशन अजंसी नो जॉइन करे उनना दे सवाला दे जवाब दवे ते सली बख्ष जवाब दवे फिर पता लगेगा सो मैंनो लगदा है कि ए भी पॉलिटिक्स कार रहे ने फस ए गए ने पारता ले पता दुनिया नो लग गया है वाइटाउस ने भी एदा सीरियस मतला नोटिस ला ले है उनना ने कहता है बड़ा सीरियस एक्क्यूजिशन है उन ओवी एस जी दी प्रोब करनगे उन सारी दुनिया दी आखां खोल गी आने और असी ते बेंती करना चाने है कि पाकस्तान वी एक कॉंप्लेक्स तो बार आवे गौर्मेट आफ पाकस्तान वी क्लियर करे कि पाई परमजी सिंग पांजवार दे कतल दे पिछे वी कौन सा उननों चुप नी रहना चाही था और जे टूडों ने हिम्मत कीती है ते बाकी मुल्क भी इवन युके भी इस गल्दा दी इन्वेस्टिकेशन करना कि पाई अफ़तार सिंग खंडा दी जड़ी पेत पर हलाता दे विच मौत होई है उदे पिछे की कारना क्यों होई किमे होई जो एक्क्योजिशन जो खदशे कौम दास रही है जो चंतामा कौम परगट कर रही है उसनों संजीदगी दे नाल लेना चाहीदा सो मैंनों लगदा कि पारत एक कुड़की जा गया और इस तो बचंदा एक कोई कराए कि सच बोले और सच बोलके परदान मंतरी देस्टन के की उना दी अजन्सीज एक्सटन और दूसरी गार लेकि अगर एस नों अग़े तो रोकना है एस चीज नों रोकना है ते पारत एपरदान मंतरी ने उन्हानों क्लियर कट एक पुलिटिकल विल दे नाल एक दिसीजन लेना पढ़ेगा क्योंकि जदों दा कश्मीर दे विच उन्हाने 370 तोड़ी उस तो बाद उन्हान दे हांसले उन्हान दे स्क्योटी इस्टैबलिश्मेंट दे बहुत वदे ने उवद चड़के हमलावर होए ने ताना शाही फैसले कर रहे ने हियूमन रेट्स दियम वाइलेशन्स कर रहे ने परवा नहीं कर रहे अमेरिका नों खुश करके अपने नाल जोड लिया ते इस तरह महसूस कर रहे ने कि अमरिका सा डेनाल है हुनसी सारी दुनिया नों पामेको चल दे आंगे हुनसी सारी दुनिया नों रौन दे आंगे इस वहम तो अबारान इस परम तो अबारान इस इलूजन तो अबारान ते अपनिया जडिया इलीगल एक्टिविटीज ने जडिया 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 अपरेशन्स का रहे ने उन्हों स्टॉप करन अगर उचांदेने के अगोंतों किसे भी कौम वलो किसे भी खिते वलो कोई रेक्शन ना होगे